हेई गाईज वेलकम तो अक्षेम कॉना डान्स और आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे तो जो सबसे पहला स्टेप है उसमें हमारा पुरा बोडी का वेट है दोनों टोस पर आजाएगा और दोनों टोस को राइट साइड बाहर की तरफ ऐसे निकालेंगे और नी से थोड़ा सा हम लोग बैंड रहेंगे 1 and 2 और हेंड मुमेंट में दोनों हेंड को लेफ्ट तो राइट ऐसे लाएंगे 1 and 2 दोनों साथ में करते हैं उसके बाद वाला step है उसमें दोनों hands को उपर ऐसे cross करेंगे और कमर वाला part है वो आगे पीछे करेंगे और उसी के साथ हमारे hands को भी आगे पीछे करेंगे 1, 2, 3, 4 हमारा जो अगला step है उसमें left leg और right leg को ऐसे उठा के पीछे की तरफ रखेंगे और right hand से left shoulder और left hand से right shoulder को ऐसे push करेंगे पीछे की तरफ उसके बाद left leg पे left hand और right leg पे right hand को ऐसे slide करेंगे अब अगले वाले step में right leg और left leg की hill को बारी बारी से ऐसे आगे की तरफ लाएंगे चार बार और उसी के साथ पहले राइट हैंड को उपर से नीचे फिर लेफ्ट हैंड को उपर से नीचे फिर राइट हैंड को साइड में और लेफ्ट हैंड को साइड में ऐसे हिट करेंगे यह हमने पीछे की ज़रब पूश किया स्लाइड किया और वन टू, फिर साइड में थ्री एंड फूर अब जो अगला स्टैप है वो सेम आगे हमने जो रिपीट किया था वही वाला स्टैप है वान, टू और थ्री फॉर में हमने दोनों हैंड को उपर क्रॉस किये थे लेकिन इस बार हम लोग ये वाला हैंड जेस्टर बनाएंगे और दोनों हाथ को ऐसे आगे की तरफ करेंगे फिर से करते हैं यहाँ पर हमने कंप्लिट किया फिर वान, टू त्री एंड फॉर अब जो अगला स्टैप है उसमें हम राइट लेक से कीक करेंगे और लेफ लेक को पीछे टैप करेंगे फिर लेफ से कीक करेंगे और राइट से पीछे की तरफ टैप करेंगे यह स्टैप हम टूटल चार बार रिपीट करेंगे और हैंड मुवमेंट में हैंड को आगे की तरफ धक्का देंगे फिर right side ले जाएंगे फिर left side और दोनों hands से हम यह वाली movement करेंगे यह step हम total 4 बार repeat करेंगे दोनों एक साथ करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब यहां से हम लोग right leg को open करेंगे left hand को अंदर की तरफ और right hand से नीचे और उपर की तरफ यह वाली wave करेंगे और उसी के साथ हम हमारी body के साथ भी हलका सा wave add करेंगे और जो हमारा last step है उसमें हम body को down करेंगे दोनों hands को roll करके उपर की तरफ आएंगे दोनों हाथ सर के पीछे की तरफ जाएंगे और दो बार यह वाला step आगे की तरफ करेंगे अब शरूरू से सभी steps को एक साथ करते हैं में अछाएंगे पर बार मारा थिसे एक साथ करते हैं